हेलो एवरीवन, मैं विपुल अग्रवाल स्वागत करता हूं आपका science and fun पर। तो बच्चों, जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में अपना BUSINESS STUDIES का चैप्टर नंबर वन जो कि था nature and purpose of business, उसमें हम लोगों ने सीखा था कि किस तरह से एंशिएंट इंडिया में, यानी कि आज से 4000 साल 5000 साल पहले इंडिया में बिजनेस करा जाता था। हमने ये चीज़ सीखी थी, हमने उसमें ये चीज़ पढ़ी थी कि इंडिया को स्वर्ण भूमि बोला जाता था क्योंकि इंडिया का पास्ट जो था बहुत ज़्यादा रिच था। India was a rich country at that time. तो कैसे वो रिच कंट्री बनी थी सर? वो रिच कंट्री बनी थी क्योंकि वो ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व थी। ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ में इंडिया बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व था। इंडिया का माल इंडिया के अंदर तो बेचा जाता था, बल्कि इंडिया से बाहर भी बेचा जाता था। उसके बाद हमने पढ़ा था कि भाई ऐसी कौन-कौन सी सर्विसेज थी जो जिसकी वजह से इंडिया इतना पॉपुलर हुआ था अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ में। तो उसमें हमने सबसे पहले पढ़ा था बच्चों इंडिजीनियस बैंकिंग सिस्टम, कि उस टाइम पर एशियंट इंडिया का खुद का अपना खुद का एक इंडिपेंडेंट बैंकिंग सिस्टम था, जिसके अंदर वो ट्रांजैक्शन करने के लिए मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह वो मेटल कॉइन्स का यूज़ करते थे। सेकंड हमने पढ़ा था हुंडी का यूज़ करते थे। हमने पढ़ा था हुंडी एक तरीके से एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक एग्रीमेंट होता है जिसमें बायर जो है सेलर को एक प्रॉमिस करता है कि वो एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम के बाद उसका पेमेंट कर देगा। तो हुंडी का पर्पस क्या था सर? हुंडी जो थी क्रेडिट ट्रांजैक्शन को इमर्ज करती थी, क्रेडिट ट्रांजैक्शंस को इमर्ज करती थी। उसके बाद हमने कुछ हुंडी के टाइप्स पढ़े थे। फिर हमने पढ़ा था कि किस तरह से जो बैंकिंग सिस्टम था उसने लोन इंट्रोडक्शन स्टार्ट करा था, लोन को इंट्रोड्यूस करा था मार्केट के अंदर। तो उस टाइम के बैंकर्स और सेठ लोग क्या करते थे, पब्लिक से उनकी प्रीशियस मेटल अपने पास जमा करवाते थे और बदले में उनको क्या दे देते थे, पैसा दे देते थे लोन की तरह पर। जिस पैसे का यूज करके पब्लिक क्या करती थी, ट्रेडिंग एक्टिविटीज को बढ़ाती थी, इंक्रीज करती थी। बात आई समझ में नहीं आई? यानी कि लोन की हेल्प से इंडिया में बिजनेस बढ़ा था, ट्रेडिंग बढ़ी थी। उसके बाद हमने उसमें देखा था कि जब लोगों बिजनेस लोग वक्त बिजनेस करने लगे, agriculture activities, domestication of animals, लोग ये बिजनेस जब करने लगे तो लोगों की इनकम बढ़ी, उनके पास इन्वेस्टमेंट बढ़ी, जिससे कि बैंकिंग सेक्टर के पास और पैसा और पैसा पहुंचा एज अ डिपॉजिट, जिसका यूज करके बैंक ने और लोन देना आगे देना स्टार्ट कर दिया। लास्ट में हमने पढ़ा था कि कारखाने और वर्कशॉप सेटअप करे गए, जिससे कि इंडिया का कंट्रीब्यूशन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में भी आगे बढ़ा था। उसके बाद बच्चों हमने पढ़ा था rise of intermediaries. Rise of intermediaries में था कि भाई इंटरमीडियरी का मतलब मिडिल मैन, ऐसा पर्सन जो कि दो पर्सन को आपस में मिलवाएगा, उनके बीच में एग्रीमेंट करवाएगा। तो इन पर्सन का काम क्या था, ये पर्सन बोलते थे हमारे इंडिया के मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर से बोलते थे कि भाई आप लोग एक्सपोर्ट करो, आप लोग एक्सपोर्ट करो, हम आपका एक्सपोर्ट को एग्जीक्यूट करवाएंगे, हम आपके एक्सपोर्ट करने में मदद करेंगे, हम एज अ ट्रस्टी भी काम करेंगे। अगर आपका पेमेंट कहीं फंसता है तो हमारी जिम्मेदारी है, वो पेमेंट आपको हम देंगे। इसके बदले में बेटा वो हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट भी चार्ज करते थे। अब सर इसमें कमीशन एजेंट आते थे, ब्रोकर्स आते थे, बैंकिंग भी एक तरीके से एजेंट का काम करता था कि भाई पैसा नहीं है तो ठीक है हम तुम्हें ऐसा हेल्प करेंगे पैसा देने में। डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर, ये सब बेटा क्या थे, मिडिल इंटरमीडियरीज के टाइप थे, मिडिल मैन के टाइप से। ठीक है बच्चों, अब सर आज की क्लास में क्या करने वाले हैं? सर आज की क्लास में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक करेंगे ट्रांसपोर्टेशन। अब जैसा कि बच्चों हम लोगों ने देखा कि भाई इंडिया का जो गुड्स है ना वो पूरे इंडिया में क्या बोलते हैं सप्लाई करा जाता था और इंडिया के बाहर भी सप्लाई करा जाता था। तो भाई किसी मीडियम से ही करेंगे ना, या तो रोड से गुड्स को भेजेंगे या पानी के पानी के थ्रू गुड्स को भेजेंगे। अब चार हज़ार साल पाँच हज़ार साल पहले उड़ने वाली चीज़ें तो थी नहीं कि भैया उनके ऊपर लादा आज की तरह और भेज दिया, ना रेलवेज थी, तो खाली वाटर वेज था और रोड वेज थे। तो आइए देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को। सबसे पहले था क्या बेटा हमारा लैंड ट्रांसपोर्ट। क्या बच्चों हमारा लैंड ट्रांसपोर्ट। अब लैंड ट्रांसपोर्ट क्या करता था सर? लैंड ट्रांसपोर्ट का बात समझो, एक इंडिया के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोड था जो कि इंडिया को, जो इंडिया का जो नॉर्थ था ना उसको कनेक्ट करता था। मतलब बांग्लादेश से वो रोड स्टार्ट होता था, बांग्लादेश से वो रोड स्टार्ट होता था, यहाँ से होता हुआ इंडिया के नॉर्थ से वो कनेक्ट होता था, यानी कि इंडिया का ईस्ट पार्ट इंडिया के नॉर्थ पार्ट से वो कनेक्ट करता था। ये इंडिया का सबसे मेन रोड था, ये इंडिया का सबसे मेन रोड था। आइए देखो, the northern roadways route was stretched from Bengal to Taxila. बेटा यहाँ पर एक पाकिस्तान के टाइम, मतलब यहाँ पे पाकिस्तान की सिटी में एक सिटी का नाम था पाकिस्तान कंट्री में। अब जो पाकिस्तान है पहले इंडिया के अंदर ही था वो पाकिस्तान, तो उस टाइम पर एक यहाँ पर सिटी थी, इसका नाम था बेटा क्या, तक्षशिला। और ये तो बेटा आपका रहा क्या, बंगाल। तो बंगाल से तक्षशिला तक एक रोड जाता था जो कि कनेक्ट करता था इंडिया के इन दोनों पार्ट्स को, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा थी इंडियन ट्रेडिंग हिस्ट्री में। There was some also trade routes in south spreading east to west. अब देखो इंडिया का साउथ ये रहा, ये वाला जो पोर्शन है इंडिया का, ये इंडिया का साउथ है। तो इंडिया के साउथ में भी ना कुछ रोड ऐसे थे जो इंडिया के नॉर्थ और ईस्ट पोस्ट को क्या करते थे, सॉरी ईस्ट और वेस्ट पोस्ट को क्या करते थे, कनेक्ट करते थे। क्लियर है? Trade routes were wide and suitable for speed and safety. जो ये ट्रेड रूट्स थे ना, जो रूट्स बने हुए थे काफी आ, क्या बोलते हैं, वाइड रूट्स थे। वाइड मतलब चौड़े नहीं, ऐसे नहीं, मतलब काफी फैले हुए थे। कनेक्टिविटी अच्छी थी सर रोड्स की इंडिया के अंदर उस टाइम पर। साथ ही साथ वो रूट्स सेफ भी थे, आप उस पर स्पीड ट्रांसपोर्टेशन भी कर सकते हो। मतलब ऐसा नहीं था कि रोड्स इतने खराब हो कि आपको चलने में प्रॉब्लम आए, रोड अच्छे बने हुए थे, सेफ्टी थे, चोरी चकारी कम हुआ करती थी। क्लियर है सर? अब सर लैंड ट्रांसपोर्ट हो गया। अब सर वाटर ट्रांसपोर्ट का मतलब ये देखो सर बच्चों, मालाबार कोस्ट, मालाबार कोस्ट इंडिया के ना इस हिस्से में आता है।
इस हिस्से को मालाबार कोस्ट बोला जाता है। तो सर माला मालाबार कोस्ट में एक मुजरीस नाम की जगह थी जिसकी की लॉन्ग हिस्ट्री रही है इंडिया के इंटरनेशनल ट्रेड में। यानी कि मालाबार कोस्ट में एक जगह थी मुजरीस नाम की। आज हम लोग पता नहीं कर पाते कि सही मुजरीस किस जगह था। आज के आर्किटेक्ट लगे हुए हैं, आर्कियोलॉजिस्ट लगे हुए हैं पता करने में। तो जब पता लगेगा तब की तब देखेंगे, बट फिलहाल नहीं पता। बट इतना पता है एक जगह का नाम था मुजरिस, जिसका कि मेन काम क्या था सर, वहाँ से ना बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट एक्टिविटीज़ करी जाती थी, यानी कि वहाँ से माल दूसरी कंट्रीज काफ़ी जाता था और दूसरी कंट्रीज से वहाँ पर माल काफ़ी आता था, क्योंकि मुजरिस कहीं इस जगह पर सिचुएटेड था। तो यहाँ से ना इंडिया का जो सऊदी अरेबिया यहाँ से पूरा कनेक्ट होता था, यूरोप पूरा यहाँ से कनेक्ट होता था। आई बात समझ में यहाँ पर नहीं आई? Pepper was known as a black gold was traded through this route. यानी कि ये जो वाटर वेस्ट था हमारा, ये जो वाटर रूट था ना, ये जो हमारा वाटर रूट था इंडिया का, ये जो इंडिया का हमारा वाटर रूट था, यहाँ से सर पेपर को बहुत ज़्यादा ट्रेड करा जाता था, पेपर को बहुत ज़्यादा सेल करा जाता था, और बदले में बेटा बाहर से हमारे पास क्या आता था, सोना आता था। इसी वजह से पेपर को क्या बोलते थे, ब्लैक गोल्ड बोलते थे। It was in search of an alternative route to India for spices that lead to discovery of America by the Columbus. देखो भाई, कोलंबस निकले थे इंडिया का एक अलग रूट देखने के लिए कि जहां से स्पाइसेस को सप्लाई करा जा सके। कोलंबन कोलंबस निकले होंगे अपनी नाव को लेकर ढूंढने के लिए ऐसा रूट जो कि इंडिया का एक ऐसा ऑल्टरनेटिव रूट, दूसरा रूट जो कि इंडिया को कनेक्ट करेगा, जिससे कि हम स्पाइसेस को सप्लाई कर सकते हैं। सर वो रूट मिला नहीं मिला वो तो नहीं पता, लेकिन उसकी खोज में उन्हें क्या मिल गया सर, अमेरिका मिल गया। उन्हें क्या मिल गया सर, अमेरिका निकल गया, अमेरिका मिल गया। ढूंढने गए थे रास्ता, मिल गया उन्हें क्या, अमेरिका। फिर सर बात आती है Calicut coast. Calicut coast was so popular that it was even visited by Chinese ships. Sir यहीं पर एक एक और कोस्ट था क्या सर, कैलिकट कोस्ट, इसी के आसपास था। कैलिकट कोस्ट की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रही थी उस टाइम पर। सर इंपॉर्टेंस क्यों थी बेटा, यहाँ होता था चाइना, इधर है सर क्या, चाइना। चाइना अपने शिप्स को भेजा करता था इस रूट से, जो कि आके रेस्ट लेते थे कहाँ पर, कैलिकट कोस्ट पे। फिर कैलिकट कोस्ट से कहाँ जाते थे सर, सऊदी अरेबिया में, मतलब नॉर्थ ईस्ट की साइड जाते थे, जो हम ईरान, इराक, टर्की वगैरह ये वाले जो देश होते हैं इनमें जाते थे। तो इंडिया को सर उसका फायदा क्या मिलता था सर, उसी शिप से ना इंडिया को फायदा ये मिलता था, अगर कोई सामान आ, क्या बोलते हैं साउथ ईस्ट से मंगाना है तो वो वहां से आराम से चाइनीज शिप में आ जाता था, या फिर कोई सामान चाइना बेचना है तो इंडिया से इस तरीके से चला जाता था। तो यानी कि इन शिप्स ने ना इंडिया को कनेक्ट कर दिया चाइना के साथ और किसके साथ सर, साउथ ईस्ट एशिया के साथ। क्लियर है सर, कोई दिक्कत इसमें? अब नेक्स्ट है सर क्या, Calicut coast. Calicut coast sir यहाँ पर कहीं स्थित था, इधर कहीं सिचुएटेड था सर। इस इस कोस्ट का जो था काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस था इंडिया के लिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। क्यों था? क्योंकि सर चाइनीज शिप्स थे ना, वो चाइना से आते थे, इस जगह पर रेस्ट करते थे, फिर यहाँ से सर मिडिल ईस्ट की तरफ निकल जाते थे। मिडिल ईस्ट कौन सा एरिया? जहाँ पर दुबई है, ईरान है, इराक है, टर्की है, ये एरिया मिडिल ईस्ट था। वो यहाँ से आते थे, इधर रेस्ट करा, मिडिल ईस्ट पर चले गए। सर अब इंपॉर्टेंस कैसे हुई इसकी? इंपॉर्टेंस बच्चों इस तरीके से हुई क्योंकि इस रूट को, इस रूट की वजह से, इन शिप्स की वजह से इंडिया कनेक्ट हो चुका था मिडिल ईस्ट के साथ, साथ ही साथ किसके साथ? चाइना के साथ। अगर कोई सामान मिडिल ईस्ट जाना है तो इन शिप्स में रख के चला जाता था, मिडिल ईस्ट से आना तो इन शिप्स में ही रख के आ जाता था, और ऐसी चाइना के साथ भी वो लोग ट्रेड करते थे। तो देखो was popular that it was even visited by the Chinese ship. Sir Chinese ship को कैलिकट कोस्ट जो था विजिट करता था to acquire essential items from Middle East as well as pepper, diamond, pearls and cotton cotton from India. Chinese क्या करता था, अपने शिप्स को बेचता था मिडिल ईस्ट से कुछ सामान लेने के लिए, और इंडिया को भी और आते आते इंडिया से भी ये सामान ले लेता था। और सर इंडिया को भी इस चीज़ का फायदा मिलता था क्योंकि इंडिया कनेक्ट हो चुका था मिडिल ईस्ट और चाइना के साथ। Sir Coromandel coast, Coromandel coast पे एक, एक क्या बोलते हैं मेजर पोर्ट था, इसका नाम था Pulicat. Textile was a major export from Pulicat to the South East Asia, to the South East Asia. अब सर इसका काम क्या था? सर प्यूलिकेट ना कहीं सिचुएटेड था इंडिया के इस वाले हिस्से में, बात आई समझ में आप फिर नहीं आई। अब यहाँ से सर इस प्यूलिकेट का काम क्या था, यहाँ से सर टेक्सटाइल एक्सपोर्ट होती थी। सर टेक्सटाइल एक्सपोर्ट होती थी कहाँ पर? South East Asia. South East Asia पड़ता है सर इस साइड, ईस्ट पड़ता है सर इस साइड। बात आई समझ में यहाँ पर नहीं आई। तो इस तरीके से इंडिया के इन कोस्ट का काफी इंपॉर्टेंस था इंडिया की बिजनेस की हिस्ट्री में। आइए आगे देखते हैं। सर नेक्स्ट बात आती है किसकी सर? ट्रेडिंग कम्युनिटी, ट्रेडिंग कम्युनिटीज। क्या उस टाइम पर भी सर ट्रेडिंग कम्युनिटीज हुआ करती थी? हाँ जी सर हुआ करती थी। ट्रेडिंग कम्युनिटीज का मतलब आप तरीके से मतलब ट्रेडिंग ग्रुप्स। पर्टिकुलर जगह पर ना कुछ लोगों के ग्रुप बन गए और वो लोग उस काम को करने के लिए फेमस हो गए, तो उन्हीं को बोला जाता था बेटा क्या, trading communities. Location wise group बन गए और वहां पर उनकी ग्रुप क्या था, फेमस हो गया, तो यानी कम्युनिटी बन गई एक तरीके की, उन्हें बोलते थे बेटा ट्रेडिंग कम्युनिटीज। आइए देखते हैं, different communities dominated different trade in the country. मतलब अलग अलग कंट्रीज में बहुत तरीके के ट्रेड होते थे, तो हर ट्रेड को डोमिनेट करने के लिए कम्युनिटी बन गई थी। एक नेचुरली क्या बन गई थी बेटा, कम्युनिटी बन गई थी। आइए देखिए, Punjab and Multani, Punjabi and Multani merchants handled business in northern region. यानी कि बेटा पंजाबी और मुल्तानी ने ना इंडिया के नॉर्दर्न रीजन में क्या करा था, अपना बिजनेस फैलाया था, यानी कि इस वाले एरिया में। बात ही समझ में यहाँ फिर नहीं आई, यानी कि पंजाबी और मुल्तानियों ने अपना बिजनेस कहाँ पे फैलाया था सर, नॉर्दर्न इंडिया में, इस वाले एरिया में। Mahajans were managing trade in the western India. Sir Mahajan क्या करते थे सर, इस बात को ध्यान से देखना, महाजन क्या करते थे, महाजन ना इंडिया के वेस्टर्न हिस्सा, यानी कि ये वाला जो हिस्सा था ना, जो इंडिया की वेस्टर्न बाउंड्रीज थी, इन पर उनका हक था, वहां पर वो अपने ट्रेड को मैनेज करा करते थे।
साउथ में sir Chettiars were the important trader sir south में कौन इंपॉर्टेंट ट्रेडर था सर? चेटियर्स, यानी कि ये वाला साउथ का हिस्सा था ना, ये वाला कर्नाटका वाला जो हिस्सा था आपका हैदराबाद कर्नाटका, वहां पर सर कौन सी कम्युनिटी फेमस थी? Sir Chettiars. In the state of Gujarat and Rajasthan Bhats manage the trade. और सर गुजरात और राजस्थान, सर ये रहा सर राजस्थान और ये रहा सर गुजरात, इन स्टेट में कौन ध्यान देता था सर? भाट्स ध्यान देते थे। वहां की एक कम्युनिटी है भाट्स, जैसे हम भट्ट बोलते हैं ना, तो इनका जो पुराना वाला नाम था भाट्स, भाट्स बोल लो भट्स बोल लो, तो वो ये ये जो कम्युनिटी थी ये यहाँ पर ट्रेड करने के लिए फेमस थी। तो सर पंजाबी और मुल्तानी नॉर्थ का हिस्सा देखा करते थे, जो महाजन्स थे वो वेस्टर्न बाउंड्रीज की तरफ देखा करते थे इंडिया की, और जो हमारे चेतियर्स थे वो साउथ को देखा करते थे, और भाट्स जो थे हमारे वो गुजरात और राजस्थान को देखा करते थे। क्लियर है सर? आगे देखते हैं सर मर्चेंट कॉर्पोरेशन। सर अब ग्रुप की तो बात कर ली कि सर ट्रेडिंग कम्युनिटीज बन गई, यानी कि ग्रुप्स बन गए जिनका इंडिया के कुछ रीजन्स पे क्या था, नाम चलता था कि भैया इस जगह पे ये लोग ट्रेड करते हैं। बात ही समझ में नहीं आई। जब एक ग्रुप ना कॉर्पोरेशन में बदल जाता है तो उसका मतलब क्या होता है सर? मान के चलो एक ग्रुप है, इस ग्रुप में बहुत सारे लोग हैं, अब इस ग्रुप में से ना एक इंसान को क्या बना दिया सर? लीडर बना दिया। क्या बना दिया सर? लीडर बना दिया, हेड बना दिया। अब इस इंसान का काम क्या होता है सर? ये इंसान अकेला इन सबको रिप्रेजेंट करेगा, यानी कि लीडर इन इतने सारे लोगों को, पूरे ग्रुप को रिप्रेजेंट करेगा। उसका गवर्न चलेगा लीडर का, लीडर का कंट्रोल चलेगा ग्रुप के ऊपर। लीडर जो है ग्रुप को गाइडलाइंस देगा, उसको चीजें बताएगा, माने कि गवर्नमेंट कौन है उस ग्रुप की, सर लीडर है, लीडर गवर्न करेगा। बात आई समझ में नहीं आई? आइए देखें। These these corporation were formed to protect the interest of traders. Sir traders को, ट्रेडर्स का इंटरेस्ट बचाने को ये कॉर्पोरेशंस को फॉर्म करा गया। कहने का मतलब कि सबके लिए ना एक जैसे रूल्स बने, ऐसा ना हो किसी के साथ नाइंसाफी हो रही हो, तो ये क्या बनाए गए, ग्रुप बनाए गए। लीडर का मेन काम क्या था सर? सारा जितना भी ट्रांजैक्शन यानी कि टैक्सेस वगैरह का जितना भी डीलिंग वगैरह करनी होती थी किंग्स के साथ, किंग्स के साथ बेटा राजा होते थे, राजा होते थे जो कि पूरे एरिया पे गवर्न करते थे, पूरे एरिया को कंट्रोल करते थे। तो सर ये जो हेड लोग होते थे ना, लीडर लोग होते थे, राजा के साथ जाकर क्या करते थे सर? डील करते थे। तो ये लोग ध्यान रखते थे कि किसी के साथ कोई नाइंसाफी ना हो, किसी का इंटरेस्ट लूज ना हो। क्यों? अगर सबके लिए रूल सेम रहेगा, सबके लिए क्या रहेगा सर? रूल सेम रहेगा, तो किसी के साथ गलत नहीं होगा। बात ही समझ में नहीं आई, यानी कि सब किसी के साथ ऐसा भेदभाव नहीं करा जाएगा। These are formed with the with their own rules and regulations of membership, code of conduct. यानी कि ये जो ग्रुप बनाए गए थे ना, ये जो कॉर्पोरेशन बनाए गए थे, ये इनके खुद के अपने रूल्स थे, खुद का अपना काम करने का यानी कि कोड ऑफ कंडक्ट था, काम करने का तरीका मतलब कोड ऑफ कंडक्ट था, which even kings supposed to accept and respect.
जिसको कि सर किंग भी एक्सेप्ट भी करते थे और सर उसकी इज्जत भी करते थे। रीजन क्या था सर इसके पीछे? रीजन ये था क्योंकि इनके पास से टैक्सेस आता था। भाई किंग्स कहाँ से पैसा कमाएगा? किंग्स होते टैक्सेस से पैसा कमाता था, और टैक्सेस देता कौन था? बिजनेसमैन। और ये लोग कौन थे? बिजनेसमैन। अगर किंग्स इनके ऊपर ज्यादा कंट्रोल करता ना तो ये लोग कह देते हम टैक्स नहीं देंगे, जो करना कर ले, हम बिजनेस ही नहीं करेंगे। क्योंकि ये लोग अगर बिजनेस नहीं करते ना पूरी इकोनॉमी ठप हो जाती, ठप हो जाती, समझे। सेकंड देखो, traders had to pay octroi duties on imported goods. Sir अगर मान के चलो किसी ट्रेडर ने बाहर किसी कंट्री से गुड्स खरीदा, इंडिया में लेकर आ रहा है, तो उसके ऊपर क्या देना पड़ता था सर? ऑक्ट्रॉय ड्यूटी देनी पड़ती थी। Trade and industry taxes were a major source of revenue. यही तो मैंने बोला था अभी कि क्या एक इकोनॉमी के लिए, यानी कि उस टाइम पे जो इंडियन इकोनॉमी थी उसके लिए मेन रेवेन्यू क्या था? किंग्स का मेन रेवेन्यू क्या था सर? टैक्सेस। क्या थे सर? टैक्सेस। अगर ये लोग काम करना ही छोड़ देंगे तो टैक्स कौन पे करेगा? Ferry tax was another source of income generation. Sir ferry tax भी, यानी कि जो नाव चलती थी, जो नाव चलती थी समुद्र में बोल लो या फिर नदियों में बोल लो, जो फेरी चलती थी, नाव चलती थी सर, उन पर भी टैक्स लगाया जाता था, उनके भी फीस लिए जाते थे, चार्ज लिए जाते थे। It had to be paid for passenger, चाहे उस पर कोई इंडिविजुअल पैसेंजर ट्रेवल कर रहा है उसको भी, चाहे आप सामान भेज रहे हो उस पर भी टैक्स देना पड़ेगा, किसी जानवर को लेकर जा रहे हो उस पर भी टैक्स देना पड़ेगा, अगर किसी घोड़ा गाड़ी वगैरह को लेकर जा रहे हो, आप देखते हो ना पीछे बुग्गी वगैरह लगा देते हैं, घोड़े के पीछे तांगा लगा देते हैं, बुग्गी वगैरह लगा देते हैं भैंस के पीछे, तो अगर ऐसे कार्ट्स लेके जा रहे हो, ढकेले लेके जा रहे हो, तब भी आपका क्या लगेगा? आपका टैक्सेस लगेंगे। Sir the guild head of Mahajan, sir Mahajan नाम की कम्युनिटी थी, एक ग्रुप था, उसके जो हेड था उसको बोला जाता था गिल्ड। क्या बोला जाता था? Guild. Used to deal directly with the kings और tax collector and settle the market toll on behalf of all merchants. Sir in guild का काम क्या था? ये लोग जाते थे क्योंकि रा, राजा का शासन, राजा का शासन था, किंग्स का एक तरीके से पूरा गवर्न गवर्नमेंट थी वहां पर। क्या करते थे जो गिल्ड थे, हेड ऑफ महाजन थे, ये जाते थे राजा के पास या फिर उस इंसान के पास जो कि टैक्स कलेक्ट करता है, उसके पास बैठे, उन लोगों ने मीटिंग करी, डिसाइड करा कि भाई हमें कितना टैक्स तुम लोगों को पे करना है। ये कौन डिसाइड करता था सर? गिल्ड डिसाइड करता था। गिल्ड उनके साथ एक डील कर कर आता था और वो जो टैक्स रेट डिसाइड होता था वो सबके ऊपर एप्लीकेबल होता था। तो क्या काम करता था गिल्ड? टैक्स कलेक्टर और राजा के साथ डील करता था directly on the behalf of all merchants, on the behalf of all merchants. यानी कि अगर गिल्ड डील करने जा रहा है और एक रेट ऑफ टैक्स, एक एक रेट ऑफ टैक्स क्या हुआ, एक्सेप्ट करा गया, तो वो सबके ऊपर लागू होगा, सब उस चीज पे एग्री करते थे। The guild merchants also acted as a custodian of religious interest. Sir वो अपने धर्म को ना, अपने धर्म को भी बचाने का काम करते थे, अपने धर्म को भी प्रमोट करने का काम करते थे। कैसे? They undertook the task of building temples and made donations by levying taxes on their members. काम क्या करते थे सर? उन्होंने कहा मंदिर बनाएंगे, हम डोनेशंस करेंगे, अपने धर्म को आगे बढ़ाएंगे, तो ऑफकोर्स मंदिर बनाएंगे, ठीक है, डोनेशंस करेंगे। इसके लिए वो क्या करते थे, अपने ही कॉर्पोरेशन के मेंबर से टैक्सेस लेते थे। यानी कि वो बोलते थे भैया मंदिर बनाना है, डोनेशन करना है, पैसा दो, टैक्सेस तो टैक्स लिया, पैसा आया, फिर उसको आगे डोनेट कर दिया, मंदिरों में लगा दिया, सो डेट उनका रिलीजियस इंटरेस्ट क्या रह सके, सेफ रह सके। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? क्लियर है? आगे देखते हैं। मेजर ट्रेड सेंटर्स है। मेजर ट्रेड सेंटर्स कुल मिलाकर चौदह आपकी एनसीईआरटी में फोर्टीन मेजर ट्रेड सेंटर्स दे रखे हैं, जिनको कि मैंने ना एक मैप के ऊपर प्लॉट करा है, जिससे आपके लिए थोड़ा काम आसान हो जाएगा। अगर सर आप यहाँ पर देखोगे ना, मैंने आपको भी एक रूट बताया था जो कि इंडिया के ईस्ट को इंडिया के नॉर्थ से कनेक्ट करता है। तो वो रूट सर ये कहीं ये नहीं है कि इन लोगों को कनेक्ट करता हो। देखो सर ये रहा, ये रहा, ऐसे करके रूट नहीं था, ऐसे तो करके सर रूट था वो। हाँ जी सर ऐसे ही था। तो सर इस रूट पे ना इतना आवागमन होता था कि इस रूट पे कुछ शहर थे, कुछ शहर थे वो इंडिया के मेजर ट्रेड सेंटर्स बन गए, यानी कि वो इतने पॉपुलर हो गए कि वहाँ का जो प्रोडक्ट बिकता था वो पूरे जगह पे फेमस हो गया। अगर मान के चलो आपको सिल्क का क्लोथ लेना है तो Varanasi is famous for that. बात समझे नहीं समझे? तो अब सर देखो क्या होता था, ये रूट स्टार्ट हुआ सर पेशावर से। पेशावर आज के टाइम में पाकिस्तान में है। तक्षशिला होता हुआ इंद्रप्रस्थ यानी कि आज का दिल्ली, फिर उसका मथुरा, वाराणसी, पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र यानी कि पटला, पटना, मिथिला, मिथिला का एरिया नेपाल वाला एरिया बोला जाता है, फिर उसके बाद ताम्रलिप्ति। अब सर देखते हैं इन चीज़ों को देखते हैं, पेशावर पढ़ते हैं सर। सबसे पहले पेशावर, पेशावर जो कि आज के टाइम पे पाकिस्तान में सिचुएटेड है। It was an important export centre for wool and for import of horses. Sir Peshawar का काम क्या था? आप लोगों ने मूवीज वगैरह में देखा होगा जो पाकिस्तान ये एरिया है जो पहाड़ों पर है, या फिर जो अफगानिस्तानी एरिया है वो भेड़ों को बहुत चराते हैं, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा मूवीज वगैरह में। तो वो काम क्या करते हैं सर, उन भेड़ों का ऊन निकाल लेते हैं और ऊन, ऊन को एक्सपोर्ट करते हैं, ऊन, ऊन को एक्सपोर्ट करते हैं। बात समझे नहीं समझे? और सर इम्पोर्ट क्या करते थे? घोड़े सर, हॉर्सेस इंपोर्ट करते थे, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन के लिए क्या सबसे ज़्यादा ज़रूरी होगा सर, एक साधन भी तो ज़रूरी है, किसके ऊपर रख के लेकर जाएंगे। तो सर घोड़े उनके लिए चाहिए होते थे, उस टाइम पे मोटर गाड़ियाँ नहीं थी, तो घोड़े इस चक्कर में क्या करते थे, इंपोर्ट करते थे। It has huge commercial transaction between India, China and Rome. और सर जो पेशावर में ना जो ट्रांजैक्शन करे जाते थे इंडिया, चाइना और रोम में, काफ़ी बड़े बड़े ट्रांजैक्शन करे जाते थे, यानी कि पेशावर इंडिया में था, तो यानी कि इंडिया वो पेशावर कनेक्टेड था रोम के साथ भी, चाइना के साथ भी, और बहुत हैवी कमर्शियल ट्रांजैक्शंस पेशावर के एरिया में करे जाते थे। सर सेकंड उसके बाद Taxila, situated in Pakistan. It served as a major city on the important land route between India and Central Asia. It was also a city of financial and commercial bank. Sir मेरी बात को तो अभी ना बस इतना सा समझो। देखो सर यहाँ पर अगर आप मैप में देखेंगे, अगर सर आप मैप में देखेंगे तो आप क्या देख पा रहे हो, ये रहा सर तक्षशिला। तक्षशिला सर ऐसा एरिया था जो कि कनेक्टेड था सर किससे, सेंट्रल एशिया से। यहाँ से रोड जा रहा था, किससे कनेक्टेड था सर? सेंट्रल एशिया से कनेक्टेड था। बात समझे नहीं समझे? तो उसका सर फायदा क्या होता था सर? उसका फायदा क्या होता था सर? उसका फायदा ये होता था क्योंकि it was also a city of, it was also city of finance, जो लैंड रूट था, हाँ sorry, it was also city of financial and commercial banks. क्योंकि इतना हैवी ट्रांजैक्शन इस जगह पे करा जाता था कि बैंकिंग की रिक्वायरमेंट पड़ी। क्या पड़ी सर? बैंक्स की रिक्वायरमेंट पड़ी यहाँ पर। तो ये city of financial commercial bank भी बोला जाता था। The city occupied an important place as a Buddhist centre of learning, the famous Taxila university of flourished here. यानी कि इस जगह पे बेटा बौद्ध धर्म का काफी वो था और बौद्धों ने अपनी एक यूनिवर्सिटी बनाई थी वहां पर, इसे बोलते हैं क्या बेटा? तक्षशिला यूनिवर्सिटी। ठीक है। फोर्थ है बेटा क्या? इंद्रप्रस्थ दिल्ली। जिसे आप दिल्ली बोलते हैं उस टाइम पर उसे इंद्रप्रस्थ बोला जाता था। It was a commercial junction on the road, royal road, royal road वही जिस रोड को मैंने अभी मार्क करा था, where most routes leading to east west south and north converged. कहने का मतलब सर दिल्ली एक ऐसा एरिया था, अगर आप देखेंगे ना यहाँ पर सर एरिया दिल्ली, दिल्ली एक ऐसा एरिया था जहाँ से आप नॉर्थ में भी जा सकते हो, जहाँ से आप साउथ में भी जा सकते हो, जहाँ से आप वेस्ट में भी जा सकते हो, जहाँ से आप ईस्ट में भी जा सकते हो। तो दिल्ली पर एक कन्वर्जन पॉइंट था जिस जगह से आप पूरे इंडिया में नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट कहीं भी चले जाओ। और सर आज के टाइम पर भी ये चीज़ पॉसिबल है। दिल्ली एक ऐसी जगह है जहाँ से आप चाहे बाय ट्रेन रहा, बाय फ्लाइट रहा, बाय लैंड रहा, आपको इंडिया के किसी भी कोने में जाना है, आप दिल्ली होकर आराम से जा सकते हैं। सर वो खूबी आज भी दिल्ली के पास है, ऐसी थोड़ी ना दिल्ली दिल्ली है। सर फिफ्थ है Mathura. It was an emporium of trade. Sir emporium of trade का मतलब क्या हो गया sir? Retail of the trade. कहने का मतलब मथुरा एक ऐसी जगह थी जहां से पूरे इंडिया का माल आता था। तो अगर किसी को इंडिया का कोई भी माल खरीदना है मथुरा पहुंचा आपको मिल जाएगा, आपको पूरे इंडिया घूमने की जरूरत नहीं है। And people here subsisted on commerce. Many routes from South India touched Mathura and Broach. यहाँ के जो लोग थे ना वो डिपेंड ही खाली किस पे थे? ट्रेडिंग पर डिपेंड थे। वो बनाते नहीं थे, वो खरीदते थे और आगे जाके दूसरे लोगों को बेच देते थे। बात समझे नहीं समझे? मथुरा इतना वेल कनेक्टेड था कि वो देखो जो मेन रोड था इंडिया का उस पर तो आ ही रहा था, साथ ही साथ वो ब्रोच से भी कनेक्टेड था। मथुरा से साउथ की कनेक्टिविटी भी बहुत अच्छी थी सर, आज भी है। जो भी साउथ की कोई ट्रेन जाएगी ना दिल्ली होती, दिल्ली से वो मथुरा होते हुए ही जाती है। बात समझे नहीं समझे? तो मथुरा का काफी रेलिवेंट था साउथ कनेक्टिविटी में। आगे देखिए सर वाराणसी, ये तो पता है आज का Banaras. It was well placed as as it lay both on the Gangetic route and on the highway that linked north with the east. Sir देखो अगर आप बनारस को देखोगे ना, बनारस को, तो बनारस का इंपॉर्टेंस क्या होता है, क्योंकि बनारस एक नदी से भी कनेक्टेड था और सबसे इंडिया की सबसे महत्वपूर्ण नदी थी गंगा, उससे भी कनेक्टेड था। साथ में जो सबसे मेन रोड था बनारस, उससे भी कनेक्टेड था। तो बनारस की तो सर चांदी थी, तो बिजनेस तो पक्का होने वाला है यहाँ पर। क्या चीज़ का बिजनेस होता था देखो, it grew as a major centre for textile industry and became famous for beautiful gold silk cloth and sandalwood workmanship. Sir textile industry के लिए बनारस तो फेमस है ही ना, बनारसी साड़ी आप लोगों ने सुना ही होगा, यानी कि बनारस का जो सिल्क था, गोल्ड सिल्क था, वो काफी ज्यादा क्या था सर, फेमस था।
और बनारस में चंदन का काम भी काफ़ी फेमस था। बात आई समझ में आप नहीं, सैंडलवुड को चंदन बोला जाता है। सर मिथिला, मिथिला नेपाल का रीजन जो मैंने रेड से मार्क करा है। The traders of Mithila cross the sea by boats and through the Bay of Bengal to the South China Sea and traded at ports on the island of Java, Sumatra and Borneo. Sir बड़ा आसान है, देखो सर मैं आपको दिखाता हूँ। सर ये रहा नेपाल। नेपाल के लोग क्या करते थे, यहाँ से ट्रेवल करते थे, यहाँ से ट्रेवल करते थे और सर चाइना और इंडोनेशिया, आप देखते हो ना मलेशिया, इंडोनेशिया और चाइना, इन जगह पे जाके ट्रेडिंग करा करते थे। अब सर ये जो, ये जो नाम लिए गए हैं ना, ये जो नाम लिए गए हैं आप ये देखिए, ये जो नाम लिए गए हैं ना जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, ये उन्हीं आइलैंड के नाम है जिनको मैं आज की डेट में क्या बोल रहा हूँ, मलेशिया बोल रहा हूँ, इंडोनेशिया बोल रहा हूँ। बात समझे नहीं समझे? यानी कि नेपाली क्या करते थे सर, बोट लेके निकले बे ऑफ बंगाल से होते हुए और कहाँ ट्रेड करते थे सर, इन वाले आइलैंड पे ट्रेड करते थे। Mithila establish trading colonies in South China specially Yunnan. और मिथिला ने क्या कर रखा था सर, चाइना में एक जगह यूनान, वहाँ पर ना अपनी कॉलोनी बना ली थी, यानी कि वहाँ पर कुछ कब्जा कर लिया था जगह पर, जिसको कि एक तरीके से वो वेयर हाउस की तरह काम करते थे। अगर भाई कोई सामान नहीं जाना ना इन जगह पर, तो इनसे जस्ट ऊपर क्या था, यूनान था। इनसे जस्ट ऊपर क्या था, यानी कि अगर मैं बात करूँ, अगर मैं सर मैप की अगर मैं बात करूँ, थोड़ा सा आपको अंदाज़ा दूँ, तो अगर मान के चलो यहाँ पर क्या है, ये आइलैंड थे, तो ऊपर इनके क्या था सर, यूनान था। तो यहाँ से क्या करते थे, यूनान माल बेचते थे, जिनसे डायरेक्टली इनके पास पहुँच जाया करता था। बात को समझे या फिर नहीं समझे? आगे देखते हैं सर क्या, उज्जैन। आगे देखते हैं Ujjain. Agate and carnelian and muslin and mallow cloth. Sir ये चार कैटेगरी का क्लॉथ क्या था, उज्जैन से एक्सपोर्ट होता था to different centres. It has also trade relation through the land route with Taxila and Peshawar. यानी कि बेटा उज्जैन, उज्जैन से, उज्जैन क्या था, through the land route connected था पेशावर और तक्षशिला से। सर कैसे कनेक्टेड था, देखो सर उज्जैन सर ये रहा, उज्जैन सर ये रहा, यहाँ से कोई रोड जा रहा होगा जो इस रोड पर आके कनेक्ट हो रहा था और वो जीता किससे, पेशावर और तक्षशिला से कनेक्ट हो रहा था। इस वजह से उज्जैन की क्या थी, वैल्यू बढ़ गई थी। सर नाइन्थ आता है क्या सर, सूरत। अब सूरत को समझने से पहले एक काम करते हैं, पाटलिपुत्र पटना को समझते हैं। It was not only a commercial town but also major trade centre for the export of stones. Sir जो पाटलिपुत्र है उस टाइम का, आज के टाइम का पटना, वो स्टोन्स को एक्सपोर्ट करने के लिए जाना जाता था। स्टोन्स को एक्सपोर्ट करने के लिए अगर पत्थर उस टाइम पे चाहिए होते ना क्ले वगैरह बनाने को, तो वो कहाँ से एक्सपोर्ट करे जाते थे, मेजरली पटना से एक्सपोर्ट करे जाते थे। क्लियर है? आइए देखते हैं सूरत को। सर सूरत कहाँ था? सर सूरत का बहुत इंपॉर्टेंस है सर, ये रहा सूरत, ये रहा सूरत। क्या था, समुद्र किनारे था। आइए, it was the emporium of western trade during the Mughal period. Sir western trade मतलब ये वाला हिस्सा, हमारा लेफ्ट वाला हिस्सा, वेस्टर्न, वेस्टर्न पार्ट माना जाता है ना। अगर हम ये हम इंडिया देख रहे हैं तो इंडिया का ये वाला हिस्सा ईस्ट होगा, ये वाला हिस्सा क्या होगा सर, वेस्ट होगा। सूरत इंडिया के इसी साइड पर है, तो वेस्टर्न ट्रेड के लिए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। Textiles of Surat were famous for their gold borders. Sir आपने देखा होगा साड़ी वगैरह के ऊपर ना बॉर्डर्स होते हैं, ठीक है, उनकी, उनके ऊपर गोल्ड की कढ़ाई होती थी सर, सूरत उसके लिए बड़ा फेमस था। It is noteworthy that Surat Hundi was honoured In far off market of Egypt and Iran. तो जो सूरत की जो हुंडी थी ना, उसकी काफ़ी वैल्यू थी, वो अच्छी तरीके से एक्सेप्टेबल थी किसके सर? इजिप्ट और ईरान के मार्केट्स में। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? सर टेंथ है क्या? कांची, कांचीपुरम। इसे क्या बोलते हैं सर? कांचीपुरम। कहाँ पर है सर कांचीपुरम? ये रहा सर कांचीपुरम, ये रहा। तो समुद्र किनारे है। It was here that the Chinese used to come in foreign ships to purchase pearls, glass, rare stones and in return they sold goods, gold and silk. Sir यहाँ पे क्या करते थे सर? चाइनीज जाया करते थे कांचीपुरम और इन लोगों से क्या खरीदते थे सर? पर्ल्स यानी कि मोती खरीदते थे, कांच खरीदते थे, रेयर स्टोन्स खरीदते थे, क्योंकि समुद्र के किनारे थे ना, ये आसानी से ये चीज़ें समुद्र से निकाल लेते थे। चाइना आता था, इन लोगों से सामान खरीदता था और इन्हें बदले में क्या देकर जाता था? गोल्ड एंड सिल्क देकर जाता था। इलेवेंथ क्या बेटा? मदुरा, यानी कि उसे मदुरई बोलते हैं। आज के टाइम पे क्या बोलते हैं सर? मदुरई बोलते हैं। ये भी सर समुद्र किनारे है। It was the capital of Pandyas who control the pearl fisheries. Pearl fisheries यानी कि मोती निकालने का जो प्रोसेस था ना, उसको कंट्रोल कर रखा था of the gulf of Mannar. बेटा आओ देखो, ये रहा सर क्या? मदुरा। ये एरिया क्या है सर? मदुरा। ये जो आप बीच में गैप देख रहे हो श्रीलंका और इंडिया में, इसे बोलते हैं सर गल्फ ऑफ मुन्नार। तो मदुरा ने ना इस एरिया को कब्जा कर लिया था और यहाँ से क्या निकालते थे? मोतियां निकालते थे। क्या निकालते थे सर? यहाँ से मोतियां निकालते थे। It attracted foreign merchants particularly Romans for carrying out overseas trade. और सर ये क्या, ये रोमन्स को अट्रैक्ट करते थे। रोमन्स को क्या करते थे? अट्रैक्ट करते थे, क्योंकि मोती वगैरह निकालते थे, रोमन्स को बड़ा शौक था, तो रोमन्स बड़े अट्रैक्ट होते थे इनकी साइड पर। तो ये क्या करते थे? रोमन्स के साथ ओवरसीज ट्रेड करते थे, यानी कि फॉरेन ट्रेड करते थे। सब ब्रोच, जो आज की डेट में हम बारूच बोलते हैं सर, ये भी कहाँ था? सूरत के पास सिचुएटेड है। ये देखो सर, सूरत के पास सिचुएटेड है, ये रहा बारूच। अगर हम बारूच को देखेंगे ना, देखना, it was the greatest seat of commerce in western India. Sir Bharuch was the greatest seat, यानी कि ग्रेटेस्ट प्लेस, बिगेस्ट प्लेस। अगर वेस्टर्न इंडिया के साथ वो ट्रेड करना होता था ना, तो बारूच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। सर क्यों था Bharuch important point? It was situated on the banks of river Narmada and was linked with all overall all important marts by the roadways. Sir मेरी बात को देखो, मेरी बात को देखो, अगर आप सर बारूच को थोड़ा सा देखेंगे ना, बारूच को थोड़ा सा देखेंगे सर, बारूच ना देखो समुद्र से भी कनेक्टेड है, हाँ जी, बारूच नर्मदा रिवर से कनेक्टेड है, यानी कि वो रिवर जिस जिस सिटी से होके जा रही है, बारूच उन सारी सिटीज से कनेक्टेड है, तो बारूच की दो कनेक्टिविटी हो गई। सर बारूच बाय लैंड भी कनेक्टेड है। सर बारूच तीन कनेक्टिविटी से था, तीन तीन through the three ways Bharuch was connected. पहला बाय द सी वेज, और जो रिवर का वे था उससे भी कनेक्टेड था, और लैंड रूट से भी कनेक्टेड था। इस वजह से बारूच तक पहुंचना बड़ा आसान था और बारूच के थ्रू ही वेस्टर्न ट्रेड आसान हो गया था हमारा। क्लियर है? थर्ड है बेटा क्या? कावेरी पत्रा, Kaveri Patta, as also known as Kaveri Patnam, it was scientific in its construction as a city and provided loading and unloading and strong facility of merchandise. बेटा ये सिटी ना काफ़ी ज़्यादा टेक्नोलॉजी में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी थी इसके पास, काफ़ी ज़्यादा साइंटिफिकली अट्रैक्टेड सिटी थी ये। बात आई समझ में नहीं आई। इसका जो कंस्ट्रक्शन था ना काफ़ी साइंटिफिक था, काफ़ी अच्छा था, और इसके पास ना कुछ फैसिलिटीज़ थी, लोडिंग अनलोडिंग फैसिलिटीज़, जो कि मर्केंडाइज यानी कि बिजनेस करने में काफ़ी यूजफुल हुआ करती थी। Foreign traders had their headquarters in this city. Sir foreign traders के हेडक्वार्टर्स इन दिस सिटी में, क्यों कि मान के चलो कोई सामान फॉरेन जाना है तो लोडिंग अनलोडिंग आराम से हो जाती थी इस जगह पर। कोई सामान फॉरेन से आया तब भी लोडिंग अनलोडिंग आराम से हो जाती थी सर इस जगह पर। It was a convenient place for trade with the Malaysia, Indonesia, China and Far East. देखो सर है कहाँ, अगर हम इसके देखें ना कावेरी पत्तनम, ये रहा, यहाँ से सर ईस्ट बड़ा पास था, तो इस वजह से क्या चाइना, इंडोनेशिया, मलेशिया से इसकी कनेक्टिविटी क्या थी सर, अच्छी थी। इसकी कनेक्टिविटी क्या थी सर, अच्छी थी। It was a centre of trade for perfumes, cosmetics, scents, silk, wool, cotton, corals, pearls, gold and precious stones and also for the ship building. Sir इन चीज़ों के लिए काफ़ी ज़्यादा क्या था, फेमस था। सर फोर्टीन एंड द लास्ट क्या, ताम्रलिप्ति। ताम्रलिप्ति सर ये रहा, ये रहा सर ताम्रलिप्ति, ठीक है। ताम्रलिप्ति का काम था, it was one of the greatest port connected both by sea and land with the west and the Far East. It was linked by the road to the Banaras and Taxila. Sir ध्यान से सुनना, अगर ताम्रलिप्ति को आप देख रहे होंगे ना, सर ताम्रलिप्ति से ही तो रोड जा रहा था जो कि वेस्ट से कनेक्ट हो रहा था। ताम्रलिप्ति वेस्ट से कैसे कनेक्ट हो रहा था, वेस्ट से कैसे कनेक्ट हो रहा था, इस सर इस रोड के थ्रू। अगर कोई इंसान इस रोड का यूज कर रहा है वो ऑटोमेटिकली वेस्ट से कनेक्टेड हो रहा था। और सर वाटर वेस्ट है सर, वाटर वेस्ट अगर आप चेक करेंगे तो ताम्रलिप्ति ईस्ट से भी कनेक्टेड था सर, ईस्ट से भी कनेक्टेड था। बात आई समझ में नहीं आई, ताम्रलिप्ति का बहुत ज़्यादा रेलिवेंस था। अब sir major exports and imports, India के टाइम पर उस टाइम पर क्या मेजर एक्सपोर्ट्स थे, क्या मेजर इंपोर्ट्स थे, एक बार इस चीज़ को देखते हैं। मेजर एक्सपोर्ट्स क्या थे सर, इंडिगो, ओपियम। ओपियम मतलब आ, क्या बोलते हैं, इंडि, इंडिगो मतलब, पहले इंडिगो का मतलब बताता हूँ। इंडिगो डार्क ब्लू कलर का एक प्लांट होता था जिससे हमें डार्क ब्लू कलर मिलता था। बात ही समझ में नहीं आई। ओपियम, ओपियम मतलब अफीम। अफीम वो नशा करने के लिए यूज़ नहीं करी जाती थी, अफीम एक्चुअली ना दर्द के लिए ऐसा पेन किलर यूज़ करी जाती थी। स्पाइसेस, मसाले, वीट, गेहूं, sesame oil, cotton, parrots, live animals and animal product like fur, horn, tortoise shells, pearls, sapphire, quartz, crystal, granite, copper etcetera, ये सारी चीज़ें इंडिया के क्या थे, मेजर एक्सपोर्ट्स थे। इन चीज़ों को इंडिया मेजरली एक्सपोर्ट करा करता था दूसरी कंट्री के बाद। सर इंडिया खरीदता क्या था सर, हॉर्सेस, एनिमल प्रोडक्ट, क्योंकि मैंने बताया ना इंडिया का डोमेस्टिकेशन इंडिया में बढ़ रहा था, एग्रीकल्चर इंडिया में बढ़ रहा था सर, दोनों चीज़ों के लिए एनिमल्स बहुत ज़्यादा चाहिए। हॉर्सेस इस वजह से चाहिए होगी एक जगह से दूसरी जगह लैंड, अगर हमें थ्रू द लैंड ट्रांसपोर्ट करना है, थ्रू द लैंड हमें एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो कैसे जाएंगे सर, हॉर्सेस के थ्रू ही जाते थे। आपने देखा होगा घोड़े पर चढ़ के ही जाते थे पुराने ज़माने में। चाइनीज सिल्क काफ़ी इंपोर्ट करता था, फ्लैक्स लिनन काफ़ी इंपोर्ट करता था, wine, gold, silver, tin, copper, lead, coral glass etcetera, ये सारी चीज़ें इंडिया काफ़ी इंपोर्ट करता था, ये इंडिया में नहीं मिलता था। मैंने पहले आपको बताया भी था कि जो कॉपर था ना, वो कॉपर जो था मिडिल ईस्ट में यानी कि टर्की, टर्की, ईरान, इराक ऐसी जगह पर पाया गया था। क्लियर है?
अब आइए आगे देखिए sir, position of Indian subcontinent in the world economy. इसके लिए ना सर मैं आपको ना एक क्या बोलते हैं इससे समझाता हूँ। इसको मैं आप, आपको इसको एक टाइमलाइन के थ्रू समझाता हूँ। ये सर पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट और सर चौथा पार्ट। इसको ध्यान से देखना। सर मैं मान लेता हूँ इसे क्या, वन एडी, वन एडी से सर सेवनटीन फिफ्टी एडी, सेवनटीन फिफ्टी एडी से सर नाइनटीन फोर्टी सेवन एडी, उसके बाद सर नाइनटीन नाइनटी वन, उसके बाद सर आज क्या है हमारा दो हज़ार तेईस। अब सर इसको ना ध्यान से देखेंगे, इसको ना ध्यान से देखेंगे सर, ये जो टाइम था ना इंडिया का, ये था इंडिया का गोल्डन पीरियड। क्या था इंडिया का? गोल्डन पीरियड, इंडिया का गोल्डन पीरियड। यानी कि इस टाइम पे इंडिया ने बहुत मेजरली ट्रेड एक्टिविटीज करी थी। इंडिया काफ़ी रिच था, इंडिया के पास काफ़ी पैसा था। बात समझे नहीं समझे? यहाँ पर बेटा कौन आए सर? यहाँ पर आए सर ब्रिटिशर्स, अंग्रेज, ब्रिटिशर्स आए। और इंडिया क्या हो गया सर? इंडिया का टाइम रिवर्स हो गया सर, इंडिया का टाइम बदल गया, टाइम चेंजेस। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं ब्रिटिशर्स ने क्या करा। सर ब्रिटिशर्स आए 1750 एडी में, 1750 में ब्रिटिशर्स आए थे, 200 साल राज करा, 1947 के लगभग गए। तो देखते हैं ब्रिटिशर्स ने क्या करा, ब्रिटिशर्स ने इंडिया को लूटा कैसे। सर हम हम ये चीज़ ये देखते हैं सर ब्रिटिशर्स ने इंडिया को लूटा कैसे। आइए पहला पॉइंट पढ़ते हैं। In the first and the seventeenth century, India was the largest economy of ancient and medieval, medieval world. ये तो हमें पता है भाई, सेवनटीन सेंचुरी तक यानी कि ब्रिटिशर्स के आने से जस्ट पहले तक इंडिया पे काफी पैसा था। Controlling about one third and one fourth of the world's wealth, यानी कि सर पूरी दुनिया में जितना पैसा था ना, इंडिया उसका वन थर्ड और वन फोर्थ को कंट्रोल करता था, इतना पावर था इंडिया के पास। The country was referred as Swarna Bhumi and Swarna Deep in writings of many travellers. Sir country को क्या बोला जाता था? स्वर्ण भूमि, क्योंकि कंट्री के पास काफी ज्यादा पैसा था, काफी ज्यादा रिसोर्सेज थे, जिसकी वजह से उसको बिजनेस करना आसान होता था। और ऐसा ही इंडिया के लोगों ने खुद नहीं बोला, बाहर के लोगों, जब बाहर के ट्रेवलर्स इंडिया आते थे ना, बाहर के लोग जब इंडिया आते थे, उन्होंने किताबें लिखी थी, उनके अंदर उन्होंने ये चीज को मेंशन करा था कि इंडिया को एक्चुअल में स्वर्णभूमि क्यों बोला जाता है। The British Empire began to take roots in India in the mid eighteenth century, मतलब 1750 के टाइम पर ब्रिटिशर्स ने इंडिया के अंदर अपने पैर जमाने चालू करे। The East India Company used the revenue generated by our provinces, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी, देखो बात समझो, बड़ा बड़ा आसान है सर, बड़ा आसान है। ये मान के चलो इंडिया है, क्या है सर ये इंडिया है, ये कंट्री है क्या सर, मान के चलो इंग्लैंड। अगर इंडिया से इंग्लैंड के पास क्या गया सर, गुड्स गया। इंडिया से इंग्लैंड के पास क्या गया सर, गुड्स गया, तो बदले में सर क्या आएगा, बदले में क्या आएगा, मनी आएगा नहीं आएगा।
यानी कि इस केस में आप लोग क्या देख पा रहे हैं सर, इस केस में आप लोग ये देख पा रहे हैं कि जब इंडिया इंग्लैंड को गुड्स भेजेगा तो इंडी-, इंग्लैंड की करेंसी इंडिया के पास आएगी, इंग्लैंड की करेंसी इंडिया के पास आएगी। बट एक्चुअल में ये नहीं होता था, एक्चुअल में ऐसा नहीं होता था। ये बड़े शाणे थे, ये लोग क्या करते थे, मान के चलो ये लोग सर क्या करते थे, ये लोग क्या करते थे सर, इंडिया से सामान बेचते थे, गुड्स को बेचते थे किधर, इंग्लैंड। कहाँ बेचते थे सर, इंग्लैंड बेचते थे। तो गुड्स तो गया लेकिन बदले में पैसा नहीं आता था। अब तो ये लोग क्या करते थे, ब्रिटिशर्स ने ना इंडिया के कुछ जगह पर क्या कर लिया था, कब्जा कर लिया था, नहीं कंट्रोल कर लिया था। ब्रिटिशर्स ने कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया था इंडिया के अंदर। तो ब्रिटिशर्स क्या करते थे, इंडिया के एक्सपोर्टर्स को, इंडिया के एक्सपोर्टर्स को इंडिया का ही पैसा दे देते थे। मान, मान के चलो एक पर्सन है रमेश, ब्रिटिशर्स को उससे कोई सामान खरीदना है तो ब्रिटिशर्स क्या करेगा, क्योंकि राजा पे कंट्रोल कर रखा था तो राजा से ब्रिटिशर्स टैक्स लेते थे, उन टैक्स का पैसा रमेश को दिया और रमेश से जो गुड्स खरीदे वो इंग्लैंड भेज दिए। यानी कि इंग्लैंड गुड्स तो गया लेकिन इंग्लैंड से उसकी करेंसी इंडिया के अंदर नहीं आई। अब इंडिया के रिसोर्सेज बाहर तो जा रहे हैं लेकिन इंडिया में पैसा नहीं आ रहा। इतनी चालाकी ब्रिटिशर्स ने करी थी। तो ब्रिटिशर्स ने अपना ही, मतलब ब्रिटिशर्स ने हमारी प्रोविंसेस का, हमारे राज्य का ही रेवेन्यू को यूज करके, हमारे राज्य का रेवेन्यू को यूज करके रॉ मटेरियल्स क्या करे थे, परचेज करे थे, स्पाइसेस परचेज करे थे, गुड्स परचेज करे थे। This led to stop of inflow of foreign exchange. Sir बाहर की करेंसी आना इंडिया के अंदर बंद हो गई थी। इंडिया से माल बाहर जा तो रहा था लेकिन बाहर से पैसे नहीं आ रहे थे और हमारा पैसा इंडिया में घूमता चला जा रहा था जिसका कोई रेलेवेंस था नहीं। अगर बाहर गुड्स आ रहा है तो बाहर से पैसा भी इंडिया में आना चाहिए, अदरवाइज ट्रेड करने में कोई फायदा नहीं था। ब्रिटिशर्स ने यही करा, एक तरीके से फ्री में बाहर माल बेचते चले गए, इंडिया को लूटते चले गए। This change the condition of Indian economy from being an exporter of processed goods. Sir पहले इंडिया क्या था, exporter of the processed good, finished goods का एक्सपोर्टर था इंडिया, ठीक है। अब क्या बन चुका था, to the exporter, exporters of raw materials, to the exporters of raw material. जहां पे वो exporter of the finished goods था, अब वो एक्सपोर्ट कर रहा था क्या, रॉ मटेरियल, और बदले में पैसा, पैसा मिल ही नहीं रहा था। और सर ब्रिटिशर्स क्या करते थे, जब ब्रिटिशर्स ना रॉ मटेरियल इंग्लैंड लेकर गए तो उस रॉ मटेरियल से महंगे महंगे प्रोडक्ट बनाते थे, प्रोडक्ट बनाते थे और उसे बहुत महंगे दामों में इंडिया बेचते थे। तो बात आई समझ में नहीं आई, एक तो तुम हमसे रॉ मटेरियल लेके गए, हमें पैसा भी नहीं दिया, फिर उसके बाद उन रॉ मटेरियल्स को अपने आप बना रहे हो और उसे महंगे में इंडिया बेच रहे हो, और इंडिया के लोग अब पैसा, पहले तो गुड्स भी जा रहा है बाहर फ्री में, अब पैसा भी जाने लगा। तो इंडिया क्या बन चुका था सर, बायर बन चुका था किसका, मैन्युफैक्चर गुड्स का। इस तरीके से अंग्रेजों ने इंडिया को लूटा, फ्री में गुड्स लेकर गए, उसको बनाया, उसको वापस लाके इंडिया में बेचा, फिर इंडिया का पैसा लेकर गए, इंडिया का गोल्ड लेकर गए, सिल्वर लेकर गए, जो इंडिया की प्रीशियस कलेक्शन है ना इंडिया से, वो सारे लेकर चले गए।
क्लियर है? इंडिया बिगेन टू रीइंडस्ट्रियलाइज। अगर हम इसकी अब, अगर हम मैं इसकी टाइमलाइन की बात करूंगा तो ब्रिटिशर्स की वजह से टाइम चेंज हुआ था। ब्रिटिशर्स ने इंडिया को क्या करा था? लूट लिया था। सर ब्रिटिशर्स ने इंडिया को क्या करा था? लूट लिया था, क्योंकि वो हमारा ही हमारा ही पैसा हम लोगों को लूटने के लिए यूज कर रहा था। सर फिर क्या हुआ सर? इंडिपेंडेंस। सर यहाँ क्या हुई सर? इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस। अब क्या हो गया सर? इंडिपेंडेंट इंडिया हो गया, इंडिपेंडेंट इंडिया हो गया। ब्रिटिशर्स इंडिया को छोड़ के चले गए कब? 1947 में। तो सर इंडिया के लिए 1947 से 1991 का टाइम जो था ना काफ़ी ज़्यादा क्रूशल था, क्योंकि इंडिया पूरी तरह लुट चुका था, इंडिया के पास खुद के अपने ज़्यादा रिसोर्सेज बचे नहीं थे। तो उस टाइम पर जो प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने कुछ पॉलिसीज़ लेकर आए, वो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान्स लेकर आए। उन फर्स्ट फाइव ईयर प्लान्स में उन्होंने क्या रखा, आइए देखते हैं। After independence, the process of rebuilding the economy started and India embarked on planned development. Sir आते आते इंडिया ने बोला कि भैया अगर हमें डेवलपमेंट करना है तो डेवलपमेंट प्लान्ड डेवलपमेंट होना चाहिए, ऐसा वैसा डेवलपमेंट नहीं, प्लान्ड डेवलपमेंट, यानी कि हर चीज़ को प्लानिंग करेंगे, क्या क्या चीज़ पे फोकस करना है, क्या क्या चीज़ पे इंडिया पीछे है, क्या इंडिया की मेजर स्ट्रेंथ है, उन पर प्लानिंग करते हैं, उसके बाद इंडिया का डेवलपमेंट करेंगे। With the objective of achieving a self reliant socialistic pattern of society. और उन्होंने ये चीज़ बोला था, और ये ध्यान में हमें रखते हुए करना है कि इंडिया की जो डेवलपमेंट होना चाहिए वो सर सेल्फ रिलायंट होना चाहिए, इंडिया किसी और कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, सेल्फ रिलायंट होना चाहिए। यानी कि जो रिसोर्सेज होंगी वो इंडिया की यूज होंगी, लेबर होगी इंडिया की यूज होगी, टेक्नोलॉजी भी किसकी यूज होगी, इंडिया की ही यूज होगी। The measures taken toward the same was characteristic by the centralized economic planning and emphasis on public investment in basic and key industries. Sir, what do you mean by the central economic planning? कहने का मतलब एक जगह पर प्लानिंग होगी, एक जगह पर प्लानिंग होगी और उसको इम्प्लीमेंट पूरी कंट्री में करा जाएगा, यानी कि पूरी कंट्री में यूनिफॉर्मिटी हो जाएगी कि भैया एक जैसी ही पॉलिसी पूरी कंट्री के अंदर चल रही है। और उस टाइम पर जो प्राइम मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, गवर्नमेंट मान लेते हैं, गवर्नमेंट ने काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट करी थी पब्लिक से कि भैया अपना पैसा हमारी इंडस्ट्रीज में इन्वेस्ट करो, हमें बाहर से पैसा लेने की जरूरत ना पड़े, आप ही लोग पैसा दो, इन्वेस्ट करो, भरोसा करो, बिजनेस करो, बढ़ाओ इस देश को आगे। Due importance was given to the establishment of modern industries, modern technological and scientific institutes, space and nuclear programs. Sir उस टाइम पे क्या चीज़ बोली कि अगर हमें इंडिया को डेवलप करना है ना, हमें मॉडर्न इंडस्ट्रीज डेवलप करनी पड़ेगी, ऐसी इंडस्ट्रीज जहाँ पर टेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन ज़्यादा हो। बात समझे नहीं समझे? पुराने ज़माने से काम नहीं चलेगा सर, मॉडर्न इंडस्ट्रीज को, मॉडर्न फैक्ट्रीज को सेटअप करना पड़ेगा। हमें ऐसे इंस्टीट्यूट बनाने पड़ेंगे जो कि टेक्नोलॉजी के ऊपर रिसर्च करे, हमारे देश के यूथ को पढ़ाए टेक्नोलॉजी क्या है, जिससे कि हमारे देश में टेक्नोलॉजी बढ़े। और इसी का नतीजा था कि हमारे देश में आईआईटी बने सर, आईआईटी बने।
Space and nuclear programme, sir space पे भी ध्यान दिया गया सर, इसी का नतीजा था कि हमारे देश में इसरो बना 1969 में। क्यों बना था? क्योंकि स्पेस में हमारे देश को आगे लेकर जाना था। Despite these efforts, sir planning तो बहुत अच्छी थी, एफर्ट्स तो अच्छे थे। Indian economy could not develop at rapid pace and due to lack of capital formation, rise in population, weak financial system, inadequate infrastructure and high huge expenditure on defense. Sir planning तो इतनी अच्छी थी लेकिन इंडिया अपनी इकोनॉमी को डेवलप नहीं कर पाया उस स्पीड से जिस स्पीड से उसने प्लान करा था। सर क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि कैपिटल नहीं था सर, पैसा नहीं था। Rise in population, sir population एकदम से इंडिया में ब्लास्ट होना स्टार्ट हो गई थी, एकदम से सर्ज आ गया था, एकदम से जनसंख्या बढ़ने लगी थी। वीक फाइनेंशियल सिस्टम, मैंने बोला ना पैसा नहीं था, और पैसे का लेन देन भी इंडिया के अंदर काफ़ी वीक था क्योंकि करप्शन ज़्यादा था। और उसका दूसरा रीज़न ये भी था कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेजिडीज हुई इंडिपेंडेंस के बाद ही, चार पांच वॉर हो गए, इमरजेंसी लग गई, तो इंडिया का जो फाइनेंशियल सिस्टम था वो काफ़ी वीक था। इनएडेक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर, इंडिया के पास इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा नहीं था। High huge expenditure on defence, क्योंकि इंडिया की ना इंडिपेंडेंस के जस्ट पंद्रह बीस साल के अंदर ही काफ़ी मेजर वॉर हुई। एक चाइना पाकिस्तान के साथ 1971 में हुई, चाइना के साथ 1961 में हुई, पाकिस्तान के साथ भी हुई थी। तो तीन चार लड़ाइयाँ जब इंडिया की just after 25 years of independence हुई ना, तो इंडिया को अपना डिफेंस बजट काफ़ी बढ़ाना पड़ा। इंडिया का एक major portion of the money वहाँ पर जाकर इन्वेस्ट होने लगा। As a result India relied heavily on borrowings from foreign sources. Sir इसकी वजह से इंडिया को फॉरेन सोर्सेज से, फॉरेन कंट्री से पैसा लेना पड़ा, जिसकी वजह से इंडिया डेट ट्रैप में आ गया, कर्जे में फंस गया। जिसकी वजह से इंडिया को क्या करना पड़ा सर, इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन 1991 में अडॉप्ट करनी पड़ी। अभी तक इंडिया ये चल रहा था कि नहीं हम बाहर की कंट्री से माल नहीं खरीदेंगे, हम बाहर की कंट्रीज को माल नहीं बेचेंगे, बेचेंगे तो सही सॉरी, लेकिन बाहर की कंट्रीज से माल नहीं खरीदेंगे, हम बाहर की कंट्रीज को इंडिया में झांकने नहीं देंगे। लेकिन फिर 1991 में इसने लिबरल लिबरलाइजेशन पॉलिसी लेकर आनी पड़ी। इंडिया थोड़ा सख्त था और लिबरलाइजेशन पॉलिसी की वजह से वो थोड़ा नरम हो गया, थोड़ा नरम हो गया था, सॉफ्ट हार्टेड हो गया। वो कहता चलो ठीक है कोई बात नहीं, हम ना थोड़ी टर्म्स एंड कंडीशन को कम कर देते हैं, आओ और इंडिया के अंदर बिजनेस करो। रीज़न ये था क्योंकि जब बाहर की बाहर की कोई कंपनी इंडिया में आएगी ना तो वो इंडिया में पैसा लगाएगी, इंडिया में पैसा आएगा, जिसकी वजह से इंडिया की इकोनॉमी क्या होगी, अच्छी हो जाएगी। सर इसी का नतीजा था, इसी का नतीजा था कि 1991 के बाद, 1991 के बाद सर क्या हुआ, एक पॉलिसी बनाई गई जिसे हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इंडिया की पॉलिसी बोलते हैं एलपीजी, लिबरल, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन आया, ठीक है, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स बोला जाता है उन्हें। तो उसमें तीन काम करे गए थे, क्या, थ्री प्रॉन्स्ड अप्रोच स्टेबलाइजेशन। सबसे पहले तो ऐसी पॉलिसी बनाओ जिसके अंदर महंगाई का दर यानी कि इन्फ्लेशन रेट स्टेबल रहे, प्राइसेस स्टेबल रहे, क्लियर है, ये नहीं एकदम से बढ़ गए एकदम से कम हो गए। रिस्ट्रक्चरिंग, रिस्ट्रक्चरिंग मतलब ओनरशिप स्ट्रक्चर पर ध्यान दिया गया sir, ownership structure, ownership structure, यानी कि जो चीज़ गवर्नमेंट के हाथ में थी वो धीरे धीरे प्राइवेटाइज होना स्टार्ट हुई, पब्लिक निजी लोगों के हाथ में जाना शुरू हो गई। And globalization of Indian economy was adopted to address the changes in economic and business scenario. अब क्या करने लगे सर, ग्लोबलाइजेशन भी हो गया, यानी कि इंडियन गवर्नमेंट ने इजाज़त दे दी बाहर की कंपनीज को, भैया आओ और इंडिया में आके बिजनेस करो। क्लियर है। And its integration with the global economy, और इंडिया अब जो था ग्लोबल इकोनॉमी के साथ जुड़ चुका था। क्लियर है। मेजर पॉलिसी चेंजेस, कुछ चेंजेस लेकर आए 1991 के बाद से, जैसे फिस्कल में चेंजेस लाए, मॉनेटरी पॉलिसीज में चेंजेस लाए, ट्रेड पॉलिसीज में यानी कि दूसरी कंट्रीज के साथ हमें ट्रेड कैसे करना है उसके अंदर चेंजेस आए, फैक्ट्रीज की पॉलिसीज के अंदर चेंज आए, एग्रीकल्चर की पॉलिसी के अंदर चेंज आए, infrastructure, foreign exchange and foreign investments in 1991। 1991 के इंडिया की इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा चेंजेस आए सर। 1991 के बाद इंडिया की इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा चेंजेस। फिर है rising income, savings, investment opportunity, increase domestic consumption and younger population ensure growth for decades to come. अब सर क्या होने लगा 1990 में जो इकोनॉमिक, 1991 में जो इकोनॉमिक पॉलिसीज को अडॉप्ट करा गया था उनकी वजह से क्या होने लगा, लोगों की इनकम बढ़ने लगी, सेविंग्स बढ़ने लगी, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ने लगी, डोमेस्टिक कंजम्पशन ज़्यादा हुआ क्योंकि इनकम बढ़ने लगी थी। जब डोमेस्टिक इनकम बढ़ने लगी तो लोग, इंडिया के लोग खर्चा भी करने को रेडी हो गए। And younger population ensures growth for decades to come. और अब जो यूथ था उसको ये भरोसा हो चुका था कि जो अब हमारे आगे टाइम आने वाला उस पर इंडिया बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा, और वो भरोसा आज तक है। The high growth sector have been identified, और इंडिया ने अपने जो हाई ग्रोथ सेक्टर थे यानी कि जिस सेक्टर्स में, जिस एरिया में इंडिया ग्रो कर सकता था वो पता कर लिए थे। Which are likely to grow at a rapid pace, जो कि बहुत तेजी से बढ़ने वाले थे। And the recent initiative of the government of India such as make in India. अभी मोदी गवर्नमेंट लेकर आई है ना मेक इन इंडिया, तो गवर्नमेंट ने क्या करा, उसके देखते हुए न्यू इनिशिएटिव लेना स्टार्ट करे। सर गवर्नमेंट लेकर आई मेक इन इंडिया। अब सब ये समझते हैं मेक इन इंडिया मतलब वो प्रोडक्ट जो कि इंडियन कंपनी ने बनाया है, ऐसा नहीं है सर। मेक इन इंडिया का मतलब वो प्रोडक्ट जो कि इंडिया के अंदर बनाया गया है, चाहे वो इंडियन कंपनी ने बनाया हो, चाहे वो बाहर की कंट्री ने बनाया हो, कंपनी ने बनाया हो, लेकिन बना कहाँ पर है वो सब, वो इंडिया में। अभी टेस्ला के साथ यही तो कलेश चल रही है। एलोन मस्क ने बोला कि मुझे अपनी गाड़ी इंडिया में बेचने दो, हमारी गवर्नमेंट ने बोला ठीक है बेच ले, लेकिन फैक्ट्री को सेटअप कहाँ करेगा, इंडिया में करेगा। कहता नहीं नहीं नहीं, फैक्ट्री तो सेटअप मैं चाइना में करूंगा, वहां से गाड़ी लाकर इंडिया में बेचूंगा। इंडिया ने मना कर दी नहीं। रीजन कि अगर वो फैक्ट्री इंडिया में लगाएगा तो उसे इंडिया में पैसा खर्च करना पड़ेगा, इंडिया की इनकम बढ़ेगी, और फैक्ट्री जब वो इंडिया में लगाएगा तो एम्प्लॉयमेंट भी किन लोगों को देगा सर, इंडियंस को ही देगा, बाहर के लोगों को नहीं देगा। रिसोर्सेज इंडिया की यूज होगी और वो रिसोर्सेज सारी इंडिया की इंडिया में रहेगी, पैसा इंडिया का इंडिया में रहेगा, क्योंकि सर रेगुलेट तो इंडिया में ही होगा ना, पैसा लेके एलोन मस्क कितना ही प्रॉफिट ही तो बाहर लेके जाएगा। बात समझे नहीं समझे? तो अगर इंडिया में वो फैक्ट्री लगाता है तो इंडिया को बहुत फायदा होगा, और गवर्नमेंट अड़ी पड़ी है कि तुझे बेचनी है इंडिया में बेचेगा, बाहर नहीं बेचेगा। मतलब बाहर इंडिया अगर तुझे बेचना है तो इंडिया में बनाएगा, बाहर बनाकर नहीं बेचेगा। बात समझे या फिर नहीं समझे?
स्किल इंडिया, गवर्नमेंट ने बोला कि हम लोग यूथ को ना स्किलफुल बनाते हैं, कुछ ऐसी पॉलिसीज लेकर आते हैं, कुछ ऐसे प्रोग्राम लेकर आते हैं, यूथ ना स्किलफुल हो जाए जिससे कि वो पैसे कमा सके, प्रोडक्टिव बन जाएगा। डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया आप लोगों को पता ही है कि इंटरनेट को इतना ज़्यादा एक्सेसिबल कर दिया कि हर कोने में इंटरनेट पहुंच गया, सारी चीज़ें धीरे धीरे इंटरनेट के ऊपर शिफ्ट करे चले जा रहे हैं ये लोग, जिसकी वजह से इंडिया क्या है डिजिटली बहुत अच्छे से कनेक्टेड है। Is expected to help the economy in terms of export and import. Sir export और इंपोर्ट में तो ऑफकोर्स ये चीज़ें हेल्प करेंगी with steady and sustainable trade balance, जिससे कि एक स्टेडी और सस्टेनेबल ट्रेड बैलेंस बन सके, यानी कि जो इंडिया को बाहर कंट्रीज का पैसा देना है और जो इंडिया को बाहर कंट्रीज से पैसा लेना है, उनके बीच में एक अच्छा बैलेंस बन सके, ऐसा ना हो डेफिसिट बढ़ता चला जाए, एक बैलेंस बन जाएगा ना तो इंडिया की इकोनॉमी ग्रो करेगी। क्लियर है बच्चों? तो ये वाला चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट था हमारा history of trade in India, वो खत्म हो चुका है। और हम लोग बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में अब स्टार्ट करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ बिजनेस। बिजनेस क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। तो बच्चों तब तक के लिए बाय बाय, और प्लीज़ इसको याद कर लीजिएगा। बाय बाय बच्चों, थैंक यू।